तो गाइस आज की इस वीडियो में जानेंगे विल और वुड के बीच क्या अंतर है। Will means गागेगी, Would means गागेगी, तो फिर इन दोनों के बीच अंतर क्या है। तो आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे will vs Would. तो सबसे पहले समझते हैं विल का यूज। Will means होता है गागेगी और विल का आप यूज करते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में। फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में आप यूज करते हैं विल का, जिसका स्ट्रक्चर इस प्रकार से होता है। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर will, verb का first form plus object. Example देखिए, जैसे वो किताब पढ़ेगा, अब वो किताब पढ़ेगा तो क्या हो जाएगा, he will read a book. He आपका सब्जेक्ट हो गया, विल आपका helping verb हो गया, जिसे आप मॉडल वर्ब भी कह सकते हैं, और रीड आपका फर्स्ट फॉर्म हो गया, उसके बाद आपका अ बुक एक ऑब्जेक्ट हो गया। इस पर से समझ सकते हैं कि वो किताब पढ़ेगा तो he will read a book. हम लोग मैच खेलेंगे, we will play the match. हम लोग मैच खेलेंगे, we will play the match. तुम खाना खाओगे, you will eat food. Ravi गाना गाएगा, Ravi will sing a song. इस पार्ट से सेंटेंस को आप बना सकते हैं कि रवि गाना गाएगा, Ravi will sing a song. तो तुम स्कूल जाओगे, you will go to school. तुम पिज्जा खाओगे, you will eat pizza. इस पार्ट से आप सेंटेंस को बना सकते हैं। That means कि फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में आप विल का यूज करते हैं गागेगी का सेंस में, ऐसे आप समझ सकते हैं। और future tense का आप यूज तब करते हैं जब आप प्रेजेंट टाइम में कोई फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे होते हैं, उसमें आप फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का यूज करते हैं इस प्रकार से। जैसे कि आपका हो जाएगा सेंटेंस, आगे समझते हैं, मेरा भाई कार चलाएगा, तो my brother will drive a car. My brother will drive a car, मेरा भाई कार चलाएगा। इसी प्रकार से आप समझते हैं वुड। वुड मीन्स भी होता है आपका गा गे गी। वुड मीन्स गा गे गी होता है, तो फिर इसका यूज कब करते हैं समझते हैं गाइस। इसका फॉर्मूला आपका सेम होगा, सब्जेक्ट वुड वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट। जैसे कि विल था आपका, विल के जगह पर आपका वुड हो गया है, यहाँ पर भी आपका विल के जगह पर वुड हो गया है। आपका हिंदी मीनिंग सेम है गा गे गी, तो फिर इसका यूज कैसे करते हैं गाइस। इसका आप यूज इस प्रकार से करते हैं, जैसे रवि ने मुझसे कहा कि मैं बाजार जाऊंगा। ये सेंटेंस आपके नरेशन के अनुसार बनेंगे, तो यहाँ पर आपका विल के जगह पर वुड आएगा। क्यों आएगा समझते हैं। रवि टोल्ड मी, रवि ने मुझसे कहा कि, तो की एक कंजंक्शन है, तो की के लिए आपको दैट लिखना होगा।
मैं बाजार जाऊंगा, तो बाजार कौन जाएगा, मैं जाऊंगा या रवि जाएगा? तो बाजार तो रवि जाएगा। तो इसको क्या करता है, ये सब्जेक्ट के अनुसार लिखा जाता है। तो यहाँ पर आपको पता होगा कि आपका जो फर्स्ट पर्सन होता है आई और वी, ये आपका सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है, और आपका जो सेकेंड पर्सन है जैसे यू, यू आपका बदलता है ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो यहाँ पर आपका आई होगा इसका मतलब, और आई आपका किसके अनुसार बदलेगा, फर्स्ट पर्सन के अनुसार, मतलब कि आई आपका बदलेगा सब्जेक्ट के अनुसार। तो यहाँ पर आपका सब्जेक्ट कौन है, रवि है। तो रवि आपका अगर यहाँ पर नाम लिखा हुआ है, इसका प्रोनाउन क्या लिखा जाएगा, ही। अब ये सेंटेंस आपका पहला किसमें है, पास्ट में, तो आने वाला सेंटेंस भी पास्ट में लिखा जाएगा। That means he will, आप आगे के लिए विल लगाते, लेकिन यहाँ पर आप विल नहीं लगाएंगे, यहाँ पर आप वुड लगाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि विल का पास्ट वुड होता है, जैसे कि कैन का कुड होता है, मे का माइट होता है, इस प्रकार से। तो आप यहाँ पर समझ पाए हैं। उसने मुझसे कहा कि मेरा भाई अंग्रेजी सीखेगा। अब उसने मुझसे कहा, ही टोल्ड मी, उसने मुझसे कहा कि दैट मेरा भाई, किसका भाई सीखेगा, उसका भाई सीखेगा ना। उसने कहा, ही का हो जाएगा his brother, उसका भाई के लिए would learn English. He told me that his brother would learn English. उसने मुझसे कहा कि मेरा भाई अंग्रेजी सीखेगा। तो यहाँ पर आपका सेंटेंस पहला पास्ट का है। नरेशन के रूल के अनुसार अगर पहला सेंटेंस आपका पास्ट का है, आने वाला सेंटेंस भी आपका पास्ट होगा। That means helping verb को आप चेंज कर देंगे, विल है तो वुड में कर देंगे। इस बार से प्रिया ने मुझसे कही कि मैं खाना नहीं पकाऊंगी। सेंटेंस होगा Priya told me that she would not cook food. Sentence आपका सब लास्ट वाला आपका future tense में है, लेकिन सभी के जगह पर आप विल लगाते, लेकिन विल के जगह पर आप अभी वुड लगाएंगे, क्योंकि सभी सेंटेंस आपका पहला जो है, पहला ये सभी आपका पास्ट में लिखा हुआ है, तो पहला पास्ट तो आने वाला भी पास्ट होगा। आकाश ने मुझसे कहा कि मैं क्रिकेट खेलूंगा। Akash told me that he would play cricket. इस पर से आप देख रहे हैं कि सेंटेंस यहाँ पर आपका लगता है विल, लेकिन वुड क्यों लगा, I hope you got it. आगे समझते हैं गाइस will be, और will be का मतलब होता है कर रहा होगा, कोई काम कर रहा होगा। और इसमें बताते हैं फ्यूचर में continuous action, that means x ऐसा काम जो फ्यूचर में जाकर चलेगा, मतलब चलेगा मतलब कि जारी रहा होगा। इस पर से जैसे कि बोलते हैं ना कि वो क्रिकेट खेल रहा होगा, तो ये फ्यूचर की बात है, वो क्रिकेट खेल रहा होगा, तो फ्यूचर आने वाले समय में कोई काम जारी रहेगा। इस पर से इसका फॉर्मूला हो जाएगा subject plus will be plus verb का फोर्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब देखते हैं क्या एग्जाम्पल है इसका, जैसे कि वो अंग्रेजी बोल रहा होगा, ये फ्यूचर की बातें कर रहे हैं। अब जब आप फ्यूचर जब आप फ्यूचर की बातें करेंगे तो आप यहाँ पर यूज करेंगे will be. तो सेंटेंस होगा he will be speaking English, वो अंग्रेजी बोल रहा होगा। अमन सड़क पर दौड़ रहा होगा, सेंटेंस होगा Aman will be running on the road. Aman will be running on the road, Aman सड़क पर दौड़ रहा होगा। मुस्कान खाना पका रही होगी, Muskan will be cooking food, Muskan खाना पका रही होगी। इस बार से तुम लोग किताब पढ़ रहा होगा, you will be reading a book. ये सभी सेंटेंस बात कर रहा है फ्यूचर के बारे में कि आने वाले समय में ये सभी काम जारी रहेगा, कंटिन्यू रहेगा। इस पर से आप यूज कर सकते हैं वहां पर will be. तो आगे समझते हैं वुड बी। वुड बी का भी मतलब होता है रहा होगा। तो फिर वुड बी का यूज हम कब करते हैं, मैं बता दूंगा इसकी वुड बी मतलब कि आपका जो वुड है, ये आप वुड का यूज करते हैं या तो प्रेजेंट के लिए या फिर पास्ट के लिए। प्रेजेंट और पास्ट के लिए आप यूज करते हैं वुड, और आपका जो will है ये आप will करते हैं सिर्फ फ्यूचर के लिए। फ्यूचर के लिए आप यूज करते हैं will, और वुड आप यूज करते हैं प्रेजेंट और पास्ट के लिए। एग्जाम्पल से आपको पता चलेगा कि रहा होगा ये कब की बातें कर रहे हैं। इसका फॉर्मूला हो जाएगा सब्जेक्ट वुड बी वर्ब का फोर्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट होगा। एग्जाम्पल, वो गाना गा रहा होगा, वो गाना गा रहा होगा, ऐसा लग रहा है कि वो जिसमें मैं बोल रहा हूँ अभी ही गा रहा है, वो गाना गा रहा होगा। That means ये लगता है कि ये काम प्रेजेंट में ही हो रहा है। जब ये प्रेजेंट में हो रहा है तो फिर आप वुड बी का यूज कर सकते हैं। तो सेंटेंस किससे बनेगा, he would be singing a song, वो गाना गा रहा होगा। इसे बोलते हैं ना कि रोहित कहाँ है, तो रोहित बाजार जा रहा होगा। तो बाजार जा रहा होगा कब की बातें कर रहे हैं, अभी की तो बातें कर रहे हैं ना, प्रेजेंट की बातें कर रहे हैं कि रोहित बाजार जा रहा होगा। इस पर से तो सेंटेंस आप वुड बी लगा सकते हैं सेंटेंस में। अमन सब्जी खरीद रहा होगा, सेंटेंस होगा Aman would be buying vegetables. Aman would be buying vegetables, Aman सब्जी खरीद रहा होगा। आप किसी ने पूछा कि अमन कहाँ गया है, तो मैंने कहा अमन बाजार गया है। किस लिए, तो सब्जी खरीदने। तो फिर कहा अमन सब्जी खरीद रहा होगा, तो Aman would be buying vegetables. या प्रेजेंट की बातें हो रही हैं, जब प्रेजेंट की बातें होंगे तो आप वहां पर रहा होगा के लिए वुड बी का यूज करेंगे, वहां पर will be को नहीं करेंगे। Will be का यूज सिर्फ फ्यूचर के लिए। इस बार से रवि उससे बात कर रहा होगा, ये सेंटेंस आपका बात कर रहा है प्रेजेंट का होगा, Ravi would be talking to him, Ravi उससे बात कर रहा होगा। वे लोग क्रिकेट खेल रहा होगा, तो they would be playing cricket. Cricket खेलने की बात प्रेजेंट टाइम की हो रही है कि वे लोग क्रिकेट खेल रहा होगा, they would be playing cricket. तो इस पर से आप सेंटेंस को बना सकते हैं। आगे आपके पास will have, और will have का मतलब होता है चुका होगा या फिर कोई काम कर लिया होगा। ये बात करता है गाइस फ्यूचर की, और जब ये फ्यूचर की बातें करेगा फिर हम वहां पर will have लगा सकते हैं।
इसका फॉर्मूला हो जाएगा सब्जेक्ट, फिर आप लगाएंगे will have plus verb का third form plus object. Example इस पर से होगा कि वो अपना काम कर चुका होगा। कब की बातें कर रहे हैं? आने वाले समय की बातें कर रहे हैं, फ्यूचर की बातें कर रहे हैं कि ये समय जो आने वाला है इसमें वो अपना काम कर चुका होगा, इस पर से। तो सेंटेंस बनेगा he will have done his work. He will have done his work, वो अपना काम कर चुका होगा। यहाँ पर आपका डन वर्ब का थर्ड फॉर्म है, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि will have के बाद थर्ड फॉर्म आना चाहिए। इसी बार से सुरेश उससे मिल लिया होगा, तो सेंटेंस होगा Suresh will have met him. Meet का थर्ड फॉर्म मेट है। अमन एक कार खरीद चुका होगा, तो सेंटेंस होगा Aman will have bought a car. Aman एक कार खरीद चुका होगा या खरीद लिया होगा, Aman will have bought a car. Bought यहाँ पर थर्ड फॉर्म है। इसी प्रकार से प्रिया डॉक्टर बन चुकी होगी, आने वाले समय की बातें कर रहे हैं तो सेंटेंस होगा Priya will have become a doctor. Priya will have become a doctor, Priya एक डॉक्टर बन चुकी होगी। फ्यूचर की बातें करते हैं कि आने वाले समय में वो एक डॉक्टर बन चुकी होगी, तो वहां पर आप will have लगाएंगे। इसी प्रकार से आपका would have है। Would have का भी मतलब होता है चुका होगा या फिर कोई काम कर लिया होगा। मीनिंग सेम है, बस कंडीशन ये है कि आपको अलग-अलग सिचुएशन में यूज करना है। अब समझते हैं इसका फॉर्मूला भी आपका सेम होगा, सब्जेक्ट होगा would have plus verb का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट होगा। एग्जाम्पल कैसा होगा, इसे अमन मैच जीत लिया होगा, अमन मैच जीत लिया होगा, ये कब की बातें करते हैं? अब जीत लिया होगा तो पास्ट में ही कर लिया होगा ये काम। जब कोई काम आप पास्ट में ही फिनिश कर लिए होते हैं तो फिर आप वहां पर will का यूज नहीं करेंगे। जब पास्ट में है तो फिर आप यूज करेंगे would. तो सेंटेंस बनेगा Aman would have won the match. Aman would have won the match, यहाँ पर वोन आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है। इसी प्रकार से आप समझ सकते हैं कि अमन मैच जीत लिया होगा, ये पास्ट की बातें हैं कि जीतने का काम कंप्लीट कर लिया है तो would have का यूज कर सकते हैं। तुम लोग किताब खरीद लिया होगा तो सेंटेंस होगा you would have bought a book. इस पर से आप समझ सकते हैं। अब मैंने अगर यहाँ पर पास्ट का है तो आपको यहाँ पर वो नहीं समझ लेना कि कोई काम कर लिया था, ऐसे नहीं है। जब वहां पर आपका ऐसा है, मतलब कि ऐसा एक्शन आए जो ऐसा यहाँ पर पाषाण आए, या फिर आप समझ सकते हैं कि जिस सेंटेंस के अंत में ऐसा है कि चुका होगा या कर लिया होगा, कर ली होगी, इस पर से आए और उसमें बताया जा रहा हो कि काम फिनिश पास्ट में ही हो गया है, तो आपको would have use करना है। अदरवाइज आप वहां पर हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म तो पास्ट में लगाते ही है। इस बार से उसने खाना खा लिया होगा, सेंटेंस होगा he would have eaten food. उसने खाना खा लिया होगा, he would have eaten food.
इसी बार से मेरा भाई दिल्ली पहुंच गया होगा तो सेंटेंस बनेगा my brother would have reached Delhi. इस पर आप सेंटेंस को बना सकते हैं। इन सभी में बताए सर है उसने खाना खा लिया होगा, तो ये खाना खाने का काम वो कर लिया होगा, फिनिश कर लिया होगा। जब कोई काम कंप्लीट हो गया तो वो किस में चल गया, पास्ट में चल गया। इस बार से मेरा भाई दिल्ली पहुंच गया होगा, पहुंचने का काम कंप्लीट हुआ तो ये कब चला गया आपका, पास्ट में चला गया। That means आप समझ सकते हैं कि जब कोई काम पास्ट में होता है और आपका वहां पर एक्शन दिया हो, पहचान दिया हो कि आपका कोई काम कर लिया होगा या चुका होगा, फिर आप वहां पर यूज करेंगे would have. तो I hope कि आप समझ पाए। So guys thanks for watching, that's all for today.